हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
लॉकडाउन के दौरान देश में दुकानें खोलने को लेकर सरकार ने जारी किया स्पष्टीकरण। केंद्र सरकार की ओर से लॉकडाउन टू के दौरान दुकानें खोलने संबंधित आदेश को लेकर उपजी असमंजस की स्थिति को लेकर अब खुद सरकार की ओर से स्पष्टीकरण जारी किया गया है, जिसमें सरकार ने लोगों को समझाने की कोशिश की है कि फिलहाल ग्रामीण क्षेत्रों में ही दुकानें खुलेंगी, शहरों में मॉल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और दुकानें नहीं खुलेंगी। कोरोना महामारी की वजह से देश में लागू लॉकडाउन के बीच केंद्र सरकार ने शुक्रवार को रियायत देते हुए दुकानों को खोलने की इजाजत दी थी। हालांकि शनिवार को अपने पूर्ववर्ती आदेश पर सरकार ने स्पष्टीकरण जारी किया है। सरकार का कहना है कि फिलहाल ग्रामीण क्षेत्रों में दुकानें खोलने की इजाजत है, जबकि शहरी क्षेत्रों में शॉपिंग मॉल कॉम्प्लेक्स पर प्रतिबंध जारी रहेगा। इसके अलावा शराब की दुकानें भी नहीं खोली जाएंगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने स्पष्टीकरण जारी करते हुए कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों में शॉपिंग मॉल में स्थित दुकानों को छोड़कर सभी दुकानों को खोलने की अनुमति है। शहरी क्षेत्रों में सभी अलग अलग दुकानों, पड़ोस की दुकानों और आवासीय परिसरों में दुकानें खोलने की अनुमति है। बाजार या बाजार परिसर और शॉपिंग मॉल खोलने की अनुमति नहीं है। ये स्पष्ट किया जाता है कि ई कॉमर्स कंपनियों के जरिए जरूरी सामान की डिलीवरी जारी रहेगी। संशोधित आदेश में कहा गया है कि इस बात को दोबारा साफ किया जाता है कि शराब और अन्य वस्तुओं की बिक्री पर प्रतिबंध जारी रहेगा। आदेश में गृह मंत्रालय ने कहा कि जैसे ही समेकित संशोधन दिशा निर्देशों में निर्देशित है, संबंधित राज्य केंद्र शासित प्रदेशों ने ग्रामीण या शहरी क्षेत्रों में जिन इलाकों को कंटेनमेंट जोन घोषित किया है, वहां इन दुकानों को खोलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। साथ ही स्पष्ट किया गया है कि दुकानों पर केवल पचास फीसदी ही कर्मचारी काम करेंगे और उन्हें मास्क पहनने से लेकर सामाजिक दूरी समेत सभी तय दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। सरकार के ताजा आदेश में कहा गया है कि कोरोना से प्रभावित वे इलाके जिन्हें हॉटस्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया है और जो कंटेनमेंट जोन है, वहां फिलहाल कोई राहत नहीं दी गई है और ऐसे इलाकों में तीन मई तक पूरी तरह से लॉकडाउन जारी रहेगा। इससे पहले भी सरकार ने एक दिशा निर्देश जारी कर राशन, दूध, सब्जी और फल जैसे जरूरी सामान की दुकानों को खोलने की मंजूरी दी थी। राजस्थान से Jagruk TV की रिपोर्ट।